लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें आशिकों साब बेतमजना कोई जिन्हें देख देखने दे जलना लेके आग पराए घर से जिन्हें फूक लेना घर अपना ये इश्ग ना दरता मौत से भी चाहे सूली चड़ना बढ़ जाए ये इश्ग ना दरता मौत से भी चाहे सूली चड़ना बढ़ जाए ये इश्ग ना दरता मौत से भी चाहे सूली चड़ना बढ़ जाए ये इश्ग ना दरता मौत से भी चाहे सूली चड़ना बढ़ जाए ये इश्ग ना दरता मौत से भी चाहे सूली चड़ना बढ़ जाए इश्क नंदर का मौत से जारे सूली जड़ना पढ़ जाए इश्क जितार आप अपनी निगाह कर गया महल हो या घरोंदा तबाह कर गया इश्क का देन भी क्या अजब देन है इश्क का देन भी क्या अजब देन है जिसमे खुश होया सूली अता कर गया इश्क ना दर का मौत से जारे सूली जड़ना पढ़ जाए रफीक हम बंदे को नाजीज है इस इश्क को से तौबा खुदा कर गया इश्क ना दरता है मौत से भी मौत से भी मौत से भी इश्क ना दरता मौत से भी ये इश्क ना दरता मौत से भी चाहे सूली चड़ना पढ़ जाए ये तो रूठा यार मना लेता ये तो रूठा यार मना लेता चारे कंजरी बनना पढ़ जाए ना दरूरत यहां वदीफों की है ना दरूरत यहां वदीफों की है नहीं बनता काम नमाजों से नचना भी इबादत होता है नचने का जो धंग होवे तो रूठा यार मना लेता साही पंजरी बनना पढ़ जाए यह तो रूठा यार मना लेता साही तंजरी बनना पढ़ जाए लोग पाँच नमाजों पढ़ते हैं लोग पाँच नमाजों पढ़ते हैं लोग आच नमादे पढ़ते है फिर सारा दिन वो आली है इश्क दम दम पढ़ता रहता है इश्क दम दम पढ़ता रहता है जाएगा फिर मौना पढ़ जाए इश्क कबर मुसल्मानों के कबरिस्तान में जो इश्क पर कुरवान होते हैं वो दिनमान से उपर उठ जाते हैं आप तो बुझारते डाले हों मेरे तो बात पले नहीं पड़ी शाजी लगता है आप कहीं भाहर से आयों अगर लाहर के होते तो यह सवाल कभी न पूछते हैं आज पूटा सिंग जी का उस मनाया जा रहा है देखते नहीं सारा लाहर पूटा सिंग जी की खबर के उपर भूल चलाने आया है देखिए सची कह रहे हैं मुझे वाके कुछ नहीं पता कौन था बूटा सिंग और ऐसा कौन सा कारनामा उसने अंजाम दिया कि मुसल्मान जो संसंताली में सिखों के खून के प्यासे थे आज एक सिख पर वारी वारी जा रहे हैं लहुरियों की बात करते हो यह वही लहुर बूटा सिंग्गी कहानी वो कोई बंदे की जात था या आसमानी मखलूक था तो वो तेरे मेरे जैसा बंदा ही लेकिन इसकी आग भी वो ऐसा चला अईसा चला कि आसमानी फरिष्टे भी उसे सजदा तो करते ही होंगे बात बहुत पुरानी है अजादी से बहुत साल पहले जब अंग्रेश हम पर राज करते थे बूटा सिंग चल अंदर करेने वाला एक वोजी था लॉट माउंट बैटन की कमान में जब वो बर्मा फ्रेंट से लड़किया अपने गाउं पापिस लटा तो वो दुनिया में एक दम अकेला हो चुका था उसके साथ के लड़के लड़किया घरबार वाले बन चुके थे और जवानी उससे मूँ मोड रही थी लेकिन उसके दिल में एक गरस्ती बसाने की आस अभी भी बाकी थी पहचाना मैं हूँ पूटा पूटा सिंग इतना सथा जब मैंने गाउं छोड़ा तू तो अब मेरे से भी ज्यादा बड़ा हो गया यार कोई संगी साथ ही नहीं अकेला खड़ा मैं तो लाम पे गया था तुझे क्या मुसी बता क्या कहा बाल सफे तो अब मेरे भी आने लगे अच्छा यारा चलता हूं तेरी चाहों में बैठके फिर कभी बात्चित करेंगे पाइला गुताया जी ताया जी क्या देख रहे हो मैं कोई भूत नहीं बूटा हूं बूटा रभाण आपका शुक्रत जिन्दा वापिस आगया लाम ने तुझे लॉटा दिया बापू की आखरी दर्शन नहों सके अरे मैं हूं ना घम ना कर चल अंदर चल देखो भाई कौन आया चला आजा आजा कि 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 अ माता मुझे नहीं गुरुगरंसा महाराज को टेक करा बहस और नहीं मुझे पता है यहां से सिधा मंदिर जाएगा और वहां से मस्जिद मसे की बात यह है कि तु जहां भी जाता है पूजा करने के लिए नहीं जाता पता है नि लोगों के मन में तेरे बारे क्या विचार है पर तेरे जैसा बंदा गुरुनाहनक देवजी को बहुत ही प्यारा लगेगा ले जाएग अ अब अब आगे क्या सोचा है सोचने को क्या रह गया ताया खेतों में हल चलाओंगा बापु जी हर चिठी में लिखते थी ब्याक राने को उनकी आखरी इच्छा पूरी करूंगा पुतर गबरु जवान कुवारे फिर रहे हैं उनके लिए तो लड़कियां है नहीं अब तुझे इस सुमर में कौन अपनी बेटी देगा कि मेरी मान जब जी साब का पाठ किया गर जी लगा रहेगा जो रब को मुन्जूरत आया कि देखूं घर का क्या हल है चलता हूंता है अच्छा ताई अच्छा बेटे अच्छा भाई अच्छा इसने कुमारा ही मर जाना है इसकी जमीन पर हाल बेटा तुमें ही चलाना है मां मुझे भी बूक लगी है यह ले पुतर तु गरम गरम पराठा खा यह यह ले पकड़ ओई भूटे तेरा तो व्रत था ना अरे रहने दो जी व्रत व्रूत को बच्चे को भूख लेगी है उसे रोटी खाने दो अरे इसे फोज में जाना है एक वक्त नहीं खाएगा तो कम्जोर नहीं हो जाएगा देखो जी जब तक मैं जिन्दा हूँ इसने कोई व्रत व्रूत नहीं रखना मेरे बाद इसने कौन पूखेगा कि रोटी खाई कि नहीं खाई लाम से कहाँ यही नहीं जाना इंचेन जनल यहीं आना है तो न आना है ०ाम है न जाना है यही रहना है ये मेरा घार स्थे दिए आप यह सब नहीं है तो रहता कहा है तो तुम गाओ के मालिक हुए तुम बाद्शाइा हम तुमारी राया आओ अपनी रहियत का हाथ वकाओ मैं क्या करो घर की सफाई में मेरी मदद करो किसा रूप धना फिर कर लॉजी अभी लो हाँ यह लो बाहर की सफाई तो कर दूंगा अंदर की नहीं करूंगा पता दिया मैं के थैंक तेए कार पर भी कार पर भी कार पर भी कार भी कितर चार रहे तू वीपी, थोड़ा पानी तो पलादे बॉट्डा सेंग तू संतो संतो सरदारनी को साथ लाए कि वहीं छोड़कर आए मैंने तो अभी तक शादी नहीं की क्यों मैंने सुना है बर्मा की लड़किया मर्दों पर जादू कर देती है मेरे पर किसी का जादू नी चला अच्छा क्यों इस गाउम एक लड़की थी इससे कभी व्याह करने के कॉल करार किये थे मुया करके छोड़ जाता तो आज तक तेरी रादिक थी जिंदा आत्मी कब तक रहा देखी दस साल बीस साल बुट्या समय के बहल से लड़ना बहुत मुश्किल है इससे कितना भी लड़ो यह आखिर बंदे को गिरा ही लेता है हीर ससी सोनी भो ना इससे लड़ सकी तो मैं किस किती भी हूँ पूट्या अज तो तीन बच्चों का बाप उठा तीन? हाँ मैं तीन बच्चों की मां हूँ यह सबसे बड़ा है इदर आँ वैशेरा क्या नाम है तिरा? बूटा बूटा चल बेबे घर को चले चल सब संजोग का खेल है संतो किसी का घर उजड़ता है किसी का बसता है अब रहेगा की जाएगा? मैं तो सारा कम निप्टा के आया अच्छा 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 बना के बेज़ा है मुझे तेरे पास तो तुमारे पास कौन सी जादू की पटारी है? मैं अपने काम के सिल्सिले में यूपी बिहार जाता रहता हूं वहां बड़ी गुर्बत है वहां से तेरे वास्तेक सोहनी सी जवान जहान लड़की का इंतजाम हो सकता है पर थोड़ा खर्चा होगा कितना तो एक हजार रुपए दो हजार मेरे पास तो पांचसो रुपए हैं फिर क्या हुआ? ताय से मांग ले वो तो आप ये चारे बाल बच्चेदार हैं वो उनका बोज़ धोएंग या मेरा तो कोई और रहा ढूंड ले विलाइती राम की यकीन दिलाने से बूटा सिंग की टूटती आस फिर से जाक उठी कि उसका घर भी बच सकता है उसने अब में शादी के लिए एक एक पाई इकठी खने शुरू की बिचारा दिन रात मेंनत करता और अपना पेट काटता दिन हफतों में और हफते सालों में बदलते चले गए अज़ में बनर अवक्त कि बच्टत अपने बच्टत करते से लिए का दिनलत कि अधन बच्टत कि अधने युटत बाई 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 गार Muh crap अर भल अ कर दो कर दो खुब है ये के सीरत आई तेमा, ये के सीरत आई ये के सीरत आई हमा, ये के सीरत आई हमा हिंदु मुसलिम सिखना समझे, हिंदु मुसलिम सिखना समझे, एक तुझे को भाई ये के सीरत आई तेमा, ये के सीरत आई ये केशी दुत आई एमा ये केशी दुत आई ये केशी दुत आई एमा ये केशी दुत आई गाड़ी जंगल में रोक गई हम सांस रोक के बैठ गए थोड़ी देर में मुसल्मान तलवारे हवा में लहर आते हुए आ गए और अल्लाहू का नहरा लगाते हुए उन्होंने और तों मर्दों और बच्चां को काटना शुरू करती है मेरी आखों के सामने मेरी माँ और मेरे पेटे को मार दिया मेरे पेटी को ले गए मैं लाशों में तबा रह गया मुझे मारा समझ कर वो मुझे जिन्दा छोड़ गए अपने परिवार की लाशों को ढोने के लिए गाड़ी जब कर अंदर पहुंची तो लाशे लाशे थी लाशे लाशे थी अब उन्होंने हमारे सिक और हिंदू भाई मार बगाए और मुसल्मन आज भी यह सीना तांग क्या फिरते हैं इनका क्या कसूर है उनके गुनाहों का बदला इन से क्यों लें यह मुसल्मान नहीं पिर क्या हुआ यह रहते हैं कोई अर्म से तो नहीं आए हमारे अपने भेन भाई हमारा अपना खून इनकी रक्षा करना हमारा धर्म है पर जो बलवाईयों ने दूसरे गाउं से हमला कर दिया फिर क्या करेंगे लूट मार दूर दूर तक फैली हुई है मेरे खैल से इनको किसी हिफाज़त वाली जगह पर पहुंचा दिया जाए चार दिन में आमन शांती हो जाएगी फिर वापस आजाए उतने दिन इनके घरों की जिम्मेदारी हमारी होगी अंजी यही ठीक रहेगा ले भई बुटा सिंग तू समाल ये काम तो इस मौमले में तज्वर बेकार आदमी है नंबरदार जी मैं वादा करता हूं इनको सही सलामत कैम्प में छोड़कर आऊंगा मेरी जान जाने के बाद ही कोई इनको छू सकेगा बोले सुनिहार और ये अ ये कैसी लिखाई के माँ त्रिमा ये कैसी लिखाई के मारे कैसी आयी दुर्वों पीरों की बक्षिश के सदा जूलते छंदे जहां पाच दर्या का पानी प्यार महबत बंदे उस पानी में कैदो चाचे उस पानी में कैदो चाचे नीठी जहर मिलाई ये कैसी रुत आई हमाँ ये कैसी रुत आई हमाँ कैम रहे की इस दुनिया में अच्छों की अच्छे आई ये कैसी रुत आई हमाँ ये कैसी रुत आई हमाँ ये कैसी रुत आई हमाँ ये कैसी रुत आई अच्छा चाचा जी अच्छा बुटा से रब राखा ये ले रख्चा भी है अगर हम लोटके ना है तो सब तेरा कैसी बाते करते हो चाचा जी आप आओगे जरूर आओगे पानी पे तलवार मारने से पानी अलग नहीं हो जाता होसला रखो अच्छा बुटा सिंग अल्ला तेरी उमर दराज करे चाल बाई सोन्या करे तेरा मारने से लाओगे से पानी आओः मारने से भाल से पानी पुटा आओगे करे दो सोन्या जग्दी करें से रहां बाई शुर। झापा!!! आपा!!! आप!! आपा leverage!!!! जर ब técowment! और आप एाखे। जर आपे! जर आप busy district! जर नर आपी आपा!! जर खनापो एाखे। जर यर ese City!? आखला कि मासे जूर्ट! वाइ, परोंट! रुक जाओ! छोड़ो इसे! तुम्हारा इस लड़की से क्या मुकाबला? वाइ, हमारा शिकार हमारे हवारे कर दे? साहब ताक पर रख दिये हैं तो साथ साब बता तेरा इस फूल जड़ी पर दिल तो नहीं आगया कहीं मजाग करते शर्म नहीं आती शरम कैसी फोजिया तुभी छड़ा हम भी छड़े जो तुझे रखना है तो तुझे इसके केमत चुकानी पड़ेगी केमत उटा सेंग इतन साथ दुश्मनी ना कमा ओए मांजा फोजिया उटासिन ये लोग तो बागल हो चुके हैं अपनी जान देकर भी तो शायद इस लड़की को बजा ना सके पेहत्री इसी में है इनको पैसे देकर इंसानीत को जिन्दा रखा जाए क्या सूचता है फोजिया किकने पैसे चाहि है जो एक बार हाथों से निकल गई ना मुद देखते रह जाओगे मन्जोर किया हमारा क्या है हम कहीं और मूं मार लेंगे अगर अगर पैसे तो पूरे ही होंगे फोजिया चल फिर मज़ा कर आज से लड़की तेरी हुई चलोए हम भी आशकुने कि रोटी बना कर रखिया खा लेना कि बाहर से तला लगा कर जाओंगा ताकि कोई अंदर ना जाए है मैं जा रहा हूं कोई सवाल कि वह आगे और मैं पीछे मैं कहूं पुत्रा दोसो गस की दोड़ में तो तुझे नहीं चोड़ूँगा उसका सांस भूल गया मैंने हवा में तलवार लहराई उसका सिर मेरे पेरों में मैं निनानुवत दफा धर्म कमा बैठा हूं एक और हाथ लग जाए तो समझूंगा तीरत हो गया वह उस दिन जो गाड़ी लहौर जा रही थी न हमने उस पर हमला कर दिया उसमें एक साधूजी महराज रहे वहां उतरते हुए हमें शरादत सूची हमने कहा साधूजी महराज यह पाकिस्तान तू नहीं जा रहे हैं वह कहने लगा अला अल्ला करूँ अल्ला अल्ला हम अब पाकिस्तान में क्या ग्राम हूं हमने छट से उसका अल्ला अल्ला कर दिया हुआ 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 है थेक एदर एक बोटल देना ओए वाजी तुझे यहां आने की क्या जरूरत पड़ गई स्वार्णा कह रहा था वो तेरे कर हुसन परी छोड़ कर रहा है क्या बुख्वास कर रहा हुए वही मुसल्मा लड़की जिसकी आखे प्यार की कटा लिया है जिसकी हर अदा में मस्ती भरी हुई है पीते जाओ पीते जाओ कभी ना खत्म होने वाली मस्ती है वो शाजी अपनी ठेके पह नहीं जो करने बार जाके करो बार जाके लो जाओ जाओ मुझे पुठजाग मुसाफिर भर भाई तरी रह्ल कहां जो सोवत है वो माम आफ करणा रमजानी यार Baba ए रात तरी औरशाथ बीना तयरे इसलतनत में आगया को तूने तोने अच्छा नहीं किया मैंने मैंने क्या किया मिर था की किर भी मेरी आज में माफ कर दो बाश्याओ घलती होगी कर भी दो साहिब आलम आगे से नहीं होगी जा माफ किया ले दादून पकड नीम का है अच्छा चलता हूँ कौन बुटा सिंग बुटा सिंग कौन घर का मालिक घर के मालिक ने रात कहां काटी काट ले जहां काटनी थी है है कि अए है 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 कि सब्सक्राइब कर, बाहर वाले अंदर सोते हैं और अंदर वाले बाहर यहां का दस्दूर तूने कौन साइस गाओं मेरा नहीं जो दुस्तूर पूछ रही है हाई अला ये क्या कर रहे हो मैंने सोचा किसी को भूग लगी होगी वह मुझे तो लगी है मैं तो रोटियां बनाने लगा हुआ चुलहहकी अजेख मर्दजात के कामने होते अच्छा पहले किसीने बताया है नहीं इस घर में औरतजात होती तो ही बताती तो औरतजात थोड़ा है तो इस घर की महमान है महमान हों तो क्या हुआ रहूगी तो ओरकर वद नहीं है हैं फिर तारों की छाओं में दूर चले जाते हैं फिर वही बूटा सिंग वही चोला चक्की चलो हटो भला हमेशा भी कोई धर्ती पर महमान रहता है मैं भी महमान तुम भी महमान वक्त-वक्त की बात है भी बहुत स्वाद खाना बनाती हो मा कहती है जो काम करने में स्वाद आये वह अच्छा होता है अपना अतापता तो बता नाम जैनब रहने वाली राजस्तान की जो लाखों पर बीती बही मुझ पर भी बीती अब आगे क्या होना है उसका फैसला तुम्हें करना है मैंने दाता ने करना है महौल ठीक हो जाए तुझे तेरे माबाब के पास छोड़ाऊंगा तब तक तो उनकी अमानत है मेरे पास सर्दार जी जब तक मैं इस घर में हूँ तुमने घर के काम को हाथ नहीं लगाना अच्छा तेरी मर्जी मैं चलता हूं खेतों को मैं रोटी लेकर आऊंगी अरे बुटा सिंग आया शाजी तस्री काल शाजी काल बुटा सिंग बैट जा कल में अब जा रहा हूं यूपी वहां से तेरे वास्ते लाओंगा लड़की फिर हम तेरा ब्याहर रचा देंगे लगता शाजी उपर वाले ने अपने हाथ में ब्याह की लकीरी निखी ची क्या मतलब तू तो पिछले तीन सा पालों से ब्याह के लिए पैसे जोड़ रहा है सच कह रहे हो जोड़ रहा था बस हो गया फिर बूटा सेंग धर्म कसम मैं इसमें दलाली का एक पैसा भी नहीं कमा रहा वो सारे पैसे तो लड़की के गरीब माबाब को जाएंगे शाजी पैसे तो हाथ से निकल गए निकल कुछ गाई है तो बूटया तुने सारी जिंदकी भरकी कमाई एक मुस्लमान लड़की की जान बचाने में लगा दी अरे पगले क्या लगती थी अब तुस लड़की का करेगा क्या थोड़ा ठीक ठाक हो जाए पाकिस्तान चोड़ाऊंगा खोटया तू अब छड़े का जिन समझ बैठे हो बूटा स्री ने इंसानित का विवपार ना कभी पहले किया था ना कभी करने की सोचेगा जा मर फिर जो बिमार बढ़ गया तो दवादारू करने वाला भी कोई नहीं मिलेगा खिरीकों ने तेरा हाल नहीं पूछना कोई बात नी रब रखा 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 कहां जा रहे हो बार सुन जा रहूं है घर किसका है मेरा मैं कौन हूं बाहर से आई तुम्हारी पनाह में आई हूं घर की मालिक नहीं हो गई आज से तुम खाट पर सोगे और मैं नीचे तुम्हें मेरे से डार नहीं लगता? नहीं लगता लगना चाहिए नहीं वो बात नहीं जैनब गाहों के लोग बाते करेंगे करेंगे का क्या मतलब उन्होंने तो बाते करनी शुरू भी कर दी होगी वो कुछ भी बॉले, मुझे उसकी परवा नहीं लेकिन जैनब तु इन बस फैसला हो चुका है शाजी सस्रीकाल सस्रीकाल और सुनो भूटा सिंग कैसे आये हो बस शाजी कुछ कपड़े लेने थे कपड़े ओ बूटा सिंग वो तेरे मतलब के कपड़े इस दुकान में नहीं रखे यहां तो सिरफ जनाना कपड़े मिलते हैं हाँ दरसल जी मैं भी जनाना ही लेने आया था सच ओ बूटा सिंग शरम कर शरम माप क्या है माप माप का तो नहीं जी पता मुझे तो जा फिर उसका माप लेके आ या फिर उसे पूछ किया अच्छा ऐसा कर उसे साथ लेके आ यह तो नहीं हो सकता जी अच्छा उमर कितनी है उमर उमर सोला स्तारा होगी सोला स्तारा ओ बूटा सिंग शरम कर शरम खैर सान्नू की अच्छा लंबी कितनी है मोटी है या पतली है इसके जैसी होगी इसके जैसी वोई बूट्टेया तेरी कहीं मत्तों नहीं मारी गई खेर सन्नु की हमें तो समान बेचना है यह ले यह क्या है कुछ नहीं कुछ कपड़ें तेरे वास्ते हैं मेरे वास्ते तुम्हें मेरा माप कहा से मिला तुझे देखता जो रहता हूं सची सरदार जी तुम्हारी आखे है कि माप की फीतिया जो औरतों के शरीर मापती रहती है इसी आउरत ने लब पड़ नहीं जड़ा तुने तो दुनिया जहान के ओरतों के जिकर छेड़ दिया मैंने तो सिर्फ तेरी बात की थी अच्छा जो माप ठीकना हुआ तो बजाज बदल देगा ना कहता तो था मैं अभी पहन के दिखाती हूं जरा रुको तर्दार जी तुम्हारी आके तो कमाल है एकदम सही माप लिया है मेरा देखो तो कैसी अजीब मर्द है देख तो लेता कैसी लगती हूं कर दो कर दो दोड़ में दोड़िया है मोया तूने तो मेरी जानी निकाल दी थी कौन है तू रम्जानी रम्जानी कौन ये गाउं मेरा है और मैं गाउं का हूं तू कौन है मैं जैनब अर सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम तू बहुत सोनी है और मुझे भूग लगी है आव मैं तुझे रोटी कहला दू आजा मैंने कहा चाचा जी सस्रीकाल सस्रीकाल आओ कुछ चाय पानी हो जाए नहीं आप जल्ली है फिर कभी सही चाचा जी सुनो दो सही बूग्टा सिंग के घर में 16-17 साल की मुट्यार कौन है 16-17 साल की मुट्यार बूटा सिंग के घर में तुझे किसे ने बताया वो मुझसे छे जोड़े कपड़े लेके गया है उसके वास्ते पैसे नकत देगी क्या ओ नई फसल कटने पे देगा ओ खैर हमें चिंता कहे कि वही तीन के लिए जमीन का मालिक है मेरे पैसे कहा भागे जा रहे हैं फैर सानु की वो जोड़े 17 साल की मुट्यार के लिए लेवे या 35 साल की औरत के लिए भाई हमें तो समान बेचना है कि जाए पूटेया भाई इस लड़की ने तो तेरा और तेरे घर का नक्षा ही बदल दिया पर ख्याल रखना इन कमसातों का कोई भरोसा नहीं होता ताया जी मेरे जैसी मलंक के पास क्या पड़ा है जो ये ले जाएगी बूटेया तेरी बहन का ब्या आ रहा है बहन भी काहे कि तेर कमाता है ना सरकारी नौकरी है उपर से भी काफी आमदनी हो जाती है फिर तो राजरानी राज करेगी पूटेया तेरी मा ने अपनी बहु के लिए हार बनवाया था वो छजुशनार कह रहा था जी सत्वचन तेरे ब्या की आस तुझे अभी भी है के तूट गई ताया जी बस सब तो मा तुमी होगा भागला शुब शुब बोल मैं हूँ ना अच्छा वो हार है तेरे पास अंजी मा की निशाने को कलेजे से लगा के रखा है मैं कह रहा था जो तू वो हार राजरानी के ब्या में है ताय जी इससे बढ़िया क्या बात हो सकती है ताय जी मैं अभी लेक्या है आप कर दो अगरे को ताय जी मिलनी रहा लगता कहीं रखकर भूल गया सच कह रहा है जो देने का इरादा नी तो भी बता दे क्या बात करते होता है जी छोड़ थोड़ा ही बोलूगे मैं आपसे चल कोई जल्दी नहीं जो मिल जाए तो ले आना हां मैं चलता हूं क्या बात है रोटी ठीक नी बनी नहीं ये बात नी जैनब मेरी भूख ही मर गई मैं भी तो जानू क्यों वहार मेरी मां की आखरी निशानी थी लगता था मां कहीं आसपास है अब लगता है हमेशा के लिए मुझसे दूर हो गई हो रूट गई है वो जो निशानी से इतना ही प्यार है तो निशानी को संभाल के रखो यह तिरे पास था जो मैं छुपा ना लेती तो तुमने तो मां की निशानी दे दी होती दाया जी और राजरानी पराए नहीं मेरा अपना ही हाड मास है तुम्हारे अपने हाड मास ने कभी तुम्हें पानी का ग्लास तो पूछा नहीं मेरे आने से पहले चूला तो तुम आप जलाते थे जैनब तु क्या कह रही है वो तो इंतजार में है कि तुम लावल से धारो और तुम्हारी जमीन हड़प ले इस बारे तो मैंने कभी सोचा ही नहीं इस घर में पहले कोई औरत होती तभी तुम्हें ये बाते सुचवाती तुम्हारे शरीकों का बस चले तो तुम्हें कच्चा चबा जाए और डकार भी ना ले प्रोटी खालो जैनद तू भी तू आज है कल चली जाएगी फिर ये बाते मुझे कौन समझाएगा सरदार जी कल नाम है काल का आएगा तो देखेंगे कि इस गाउं का दानापानी लिखा था जैनब के भाग्ये में जो बूटा सी ने उसको बचा लिया इस सुमर में बूटे की मत मारी गई है मुझे तो लगता है उसको घर रखने की सोचे बैठा है क्या क्या कह रहे हैं आप मैं उसकी आँखों को पहचानता हूं मेरी बेटी का ब्या होने वाला है अगर उसके सुसराल में पता लग गया कि उसके चाचे के बेटे में मुस्लमन लड़की घर रखी हुई है तो वो तो रिष्टा दोड़ देंगे आप शिक्र न करें मैं आज रात ही पंचायती कठी करता हूं बूटा सिंग जिस वक्त पूरा पंजाब ह तो एक मुसलमान लड़की को खरीद के लिया है जो इस वक्त तेरे घर बैठी है लोगों को बता सच क्या है सच तो यह है कि मैंने लड़की खरीदी नहीं बलके उसको बचाने की कीमत चुकाई है हलाग ठीक हो जाए लड़की को उसके माबाप के पास चोड़ाउंगा जब अगर तू सारी मुसलमान आबादी को हिफाज़त के साथ पहुचा सकता है तो एक लड़की को ले जाने में क्या मुश्किल है अगर तुझे कोई मदद चाहिए तो हमें बता घर पंचैत का हुक्म है कि मैं जैनब को कैंप छोड़ क्या हूं तो यह हुक्म मुझे मनजूर ह जैनब है और कितनी देर लगेगी तयार होने में बस आई काल मैं भी जाओंगा मैंने कभी शैर नहीं देखा आजा बैठ जा तो भी आगई जैनब तुने पूछा नहीं हम शैर क्यों जा रहे हैं सरदार जी मुझे तुम पर भरोसा है तुम कहोगे न कुए में चलांग मार हादूंगी हाड मास के मनुश पर इतना भरोसा करना च्छा नहीं होता जैनब चलो मनजल आ गई यह कहां ले आयो यहाँ पाकस्तान जाने वाले मोहाजे रखे गए है उनमें एक असलम भी है बड़ा श्रीफ रड़का है तेरी उमर का भी है मैं उसे बात कर गया था वो तेरे साथ ब्या करके तुझे पाकस्तान ले जाएगा तेरे माबाप से भी लादेगा मेरी तरफ से यहां रख ले तेरे ब्याक का तौफा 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 रखो अपना तौफा अपने शरीकों के लिए तुम होते को ना किसी अजनभी से मेरा ब्याक कराने वाले दो वक्त की रोटी देने के बदले तुमने मेरी जंदगी का फैसला कर दिया कि तुम्हें यह हक दिया किसने जैनभ मुझे तिरा फ़ला सोचने का भी हक नहीं तुमने मेरी हिफाज़त की मेरे राखे बने और हाज मेरा राखा मुझे किसी और के हवाले कर चला क्यों क्यों कि मैं मुसल्मानू संदार बूटा से जा साड़ अपने नरक में है और मेरे पेज़ों पीतेगे मैं सहलूंगे रमदानी यार तो बता मैं क्या करूं जापने नरक में उसे भी साथ लेजा हाँ पूटा से हम तेरी मजबूरी समझते हैं पर तू भी तो हमारी मजबूरी समझ ना हम सब बहुं बेटियों वाले हैं जानब तेरे घर में ब्याया किये बिनन नहीं रह सकती अब तू बता तू सेसे से दया करने को तयार है को ने मेरे तयार ना तयार होने का सवाल यह का पैदा उता सवाल तो यह पैदा होता है कि Jeanniam मेरे यह सी आदमे के साथ आध क्यों करेंगे तूश से पूछले ना जी, ये काम मैं नहीं कर सकता, चलो कोई बात नहीं, हम उसकी मर्जी जान लेंगे, पर जो एक बार उसने हां कर दी, फिर तुझे ब्या करना ही पड़ेगा जैनब, हां या ना में जवाब दे, तुझे बुटा से ब्या करना मन्जूर है? हां, मन्जूर है, मुँ मीठा करवाओं जाओ, मुझे बुटा से चड़ा मरेगा जाओ, मुझे बुटा से चड़ा मरेगा उसकी जमीन में हम हल चलाएंगे और उसका थो ब्या हो गया पुत्र ब्या ही हुआ है अलाद तो नहीं हो गई अलाद होने में कौन सी देर लगती है करनी और होनी में बहुत फरक होता है पुतर सबर कर रोटी का अरे कल तक लगती थी डरी हुई हिरनी पर आज सुहाग का जोड़ा पहन कर इसका हुसन ठाठे मार रहा है चलो ने चलो कुडियो दिल ही दिल में हमें गालियां दे रही होगी अब बुट्या बिली तो पहले दिन मारी जाती है नहीं तो और दे सर पे चड़ जाती है वे बुट्या उमर गुजर गई रब से तरी दौा मांगते हुए जो आज रब ने तरी मुराद पूरी की है तो क्यों से इंतजार करवा रहा है वे श्राबियो चलो अपने घर क्यों पहले दिन इसका खरो जाड़ने आ गया जाते है कुडियो आवे रमजानी चलो तुझे तुमाशा दो आप शुरू होगा जाओ नी लड़कियो जा अपने घरों को वे तो कि घर को अंदर खाना है अल्ला सरदार जी संभल के तुने संभाल लिया हम संभल गए अब बता तु है कौन मैं कौन है तुमारी बेगम हर रात दारू पेकर एक इस सफमा मैं पूछता हू तु कौन वो कहती मैं तुमारी बेगम दिन में नशा उतरता है बेगम गायब पूटा अकेला रह जाता है अपने जखम चाटने के लिए मैं जैनब हो तारू की बोदर नहीं जिसका नशा उतर जाए जैनब तुने भी तो सपने देखे होंगे जिसे जाकते हुए सब कुछ मिल जाए वो सपने क्यों देखेगा फकीर की जोली में हीरा गिर पुड़ा है डरता हूं कोई छीन न ले हमारा मेल रब ने कराया और अब से बढ़कर भी कोई हुआ है मुल्क का बढ़वारा काफिले पे हमला मेरा भागना तुम्हारा बचाना इस घर मेलाना ये सब मेरे लेखों का संजोग नहीं तो और क्या है जैनब मुझे तो और जात से बात करने कभी ठंग नहीं अच्छा मैं सिखाती हूं तुम्हें और जात से बात किस तरा करते हैं करते हैं हो मेरी चुन्नी का हो मेरी चुन्नी का चम के खोटानी मैं कैसे चुपाओं खुशियों को मेरा नच्चता है पोटा पोटानी मेरा नच्चता है पोटा पोटानी में कैसे चुपाओं खुशियों तो अडियों सक्यों अडियों सक्यों मेरा नच्चता है अडियों सक्यों मेरा नच्चता पोटानी मेरा नच्चता राडियों मेरी इससत जिसका नाम बना मेरी इससत जिसका नाम बना जो मेरे सर पर चाह बना चाह बना वो धराते सब जग को टाली मैं कैसे छुपाओ पुशियों को मेरी चुन्नी का चम के दोटानी मेरी चुन्नी का चम के दोटानी में कैसे छुपाओ पुशियों को उसका नाम जब लबों पे आता है उसका नाम जब लबों पे आता है दंग प्यार का यूँ खिल जाता है खिल जाता है खुशी बड़ी है खुशी बड़ी है दिल मेरा चोटानी मैं कैसे छुपाओ खुशियों को मैं कैसे छुपाओं खुशियों को मेरा नच्चता है पूटा पोटानी मेरा नच्चता है पाटा पोटानी मैं कैसे छुपाओं खुशियों को एक नन्नी से हम का हूर मिली एक नन्नी से हम का हूर मिली नन्न्न के अक्चियों का नोर मिली उसका मुखडा चनदा पोटानी हम कैसे छुपाओं खुशियों को मेरी चुन्दी का चम के पोटानी मेरी चुन्वी का वो मेरी चुन्वी का चम के गोटानी हम कैसे चुपा है खुशियों को कि अच्छे पाध्षा मैदाने जंग में तुने बरस्ती हुई गोलियों से मुझे बचाया जैनब जैसी नेक औरत बख्षी प्यारी बेटी से नवाज़ा मेरी सारी मुरादे पूरी करने वाले वाहिग्रु अकालपुर्ख मेरी जोली में इतनी खुशी है मेरा रोम रोम ते मेरी परिवार पी मेर भराहत रखना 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 मेर बखना मेर बखना मेर बखना मेर बखना मेर बखना मेर बखना मे हम खर से पीखर हो गए और ये मलेच अब भी हमारा मंदिर नापाग करता फिर रहा है हुआ रमजानी हमारे साथ चल तुझे खीर खिलाएंगे खीर और लड्डू पेड़े भी हाँ चल तो सही हाँ मारे हुआ को मारे ना क्या जो रब के हो मारे जो रब के हो मारे प्यार जो रब के हो मारे इक रोटी के लिए सो सो खेरा मां के यार प्यारे जो सारे धर्मों को माने जो सारे धर्मों को माने उसको कहें सौधा यारव कि जल्दी क्या है खिलाता हूं तुझे लड्दू पेड़े काट दो इसकी गर्दन भत फ साथ असरम बदी Already शुर्मा बाने शुर्मान है है और यह हिंदू है नशिच मुष्द्ध का खौन का की कुन अब आपको फून सारे काउं का खून है चल घुनता नहीं यह मुझे लड़ू-पेड़े खिलेंग में नहीं जाता है मैंने भी इसा बना और गाजर का हलवा भी गाजर का हलुआ हाँ चलो वह तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तुम्हारा पेडा गर खोजे जानमों, बार दिया घरीद को रमजानी रमजानी काजर कहा लुआ पर लुआ इपीर 폴ऊ बुआ ओुआ पापी कल माइबाक ऐश्हद ला ईला इनल्लह मुहमद रसूल आल्लह हिंदुस्तान और पाकिस्तान में हुए एक नए मुआदे की रूश से तैपाया है कि तक्सीम के वक्त जो हिंदुस्तान में पाकिस्तान में और मुसल्मान लड़कियां हिंदुस्तान में रह गई हैं उन्हें बरामत करके उनके माबाप के पास भेजा जाए अगर आपके गाउं ये शहर में कोई ऐसी लड़की है तो उसकी इतला अपने गरीब के थाने में दें अब सुनिये शम्षात बेगम की आवाज में एक नगमा कि इतने जल्दे जाने के क्या पड़िया सुबह तो कुरुक जाते कल नाम काल का जब तक जैनविस गौं में रहेगी मेरे कलेज में आग जलती रहेगी आज लड़की पैदा हुई है कल को लड़का पैदा हो गया तो बूटे के तो गवार्स पैदा हो जाएगा मैं चलता हूं और नेक का में देर काहेगी अगे अगे इस विए जासे में भूख लगे तो खा लेना अच्छा तेरे लिए क्या लेक हूं गाडी तो लाई रहे हो गाडी तो हमसब कि ए तु बता तेरे लिए क्या लाऊं सरदार जी मेरी मानोना तो अपने लिए नया कंबल लेऊ फटा पड़ा है और गाउं की आरत नो ताने मारती है कि आप तो सजी रहती है और घरवाला फटे कंबल में ठूर ठूर करता है अच्छा मुझे पता तेरे लिए क्या ले क्या नहीं पूटा सिंग तुझे अब पैसे किस लिए चाहिए शाजी नई गाड़ी खरिदनी है जब भी शैर आता जाता हूं देर हो जाती है घर में जैनब और गुड़ी अकेली होती है मेरे फिकर करती है तू अब बहुत खर्चिला हो गया है भूटा सिंग चार पैसे बुरे वक्त के लिए जोड़ के रख लेने चाहिए बुरे वक्त का कोटा तो शाजी खत्म हो गया अब तो रबने खुश्य हाँ की हमें हुक मैं तुम्हें बरामत करके पाका सर G7 शाब सब्सक्रांब करता है हमें खुख मैं सारी मुस्लमान दुर हुआ है युछ अपया अपया अजय को बड़ है इंगा इजय को बड़ उले प्योड़ टुझ है लुग है जाद है जीय गाचि Sabrina कि सान एga ए68 such a ऑliदिय मैञ आ ए cancer! कटिये नी देर ना करी साथी जिन्दिरी उठी के सानू गटिये नी, गटिये नी, तेर ना करी साची, जिन्दिरी उठी के सानू गटिये नी, गटिये नी लिख दिया नाम तेरा आतिया की सांस पे लिख दिया नाम तेरा आतिया की सांस पे ले चल मुझे उसी प्यार वाली रहा पे भूल के भी जा मेरी और कहीं जानाना औरों की बातों में तु यार मेरे आनाना मी तु कोई हेर फेर ना करी मी तु कोई हेर फेर ना करी साथी जिन्दिरी उठी के सानू गटिये नी, गटिये नी प्रिक का इस में जोये एक सानू हो झाल सु मुलेंग मेरे हाथ को और ने हे खुशियों केरे लेकी जिन्दगी बाहरों के फुलार सदा लेती रहे दिलों में वंगी आरा बार बार कहती रहे मी तू रौश्मी अंधेर ना करी मी तू रौश्मी अंधेर ना करी साथी जिंदड़ी उठी के सानू कच्चेनी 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 मेरे लिए लंबा रस्ता हुआ है वसाल का एक एक पल मुझे लागे सो सो साल का पगली तू जाते जाते क्यों रुक गई है छोड़के तू सीधा राह तेड़े रा गई है नी तू एह कम फेर ना करी साथी जिंदड़ी उठी के सानू कट्डिये नी, कट्डिये नी, कट्डिये नी, तेर ना करी साथी जिंदड़ी उठी के सानू जैनब, जैनब देख अपनी नई गाड़ी आगी यह देख तेरे लिए मेरी जैनब कहा है, क्या हूँ मेरी जैनब को ताई बोल की क्यों नहीं भाई जी पंड़े जी उट्या उसे तो पुलिस पकड़ के ले गई पुलिस, क्या जुर्म किया था उसने, क्या चोरी की थी वो मुसल्मान है, उसे पाकिस्तान वेजा जाएगा, तुन ने उसे ग्यार कानूनी तोर पर रखा हुआ था ग्यार कानूनी, उसने अपनी मर्जी से मेरे सब ब्याग किया था, सारा काओं इस बात का गवाए हाहा, हम सब इस बात के गवाए हैं, भाई जी अपने अपने हाथों से तो ब्याकरवा था, जैनू मेरी बच्ची की मा हैं, और, और कोई भी कानू, दूद भीती बच्ची को, मा से जुदाने कर सकता, ना रो मेरी बच्ची, मैं तेरी मा को वापिस लेकर आउँगा, चले से बात कर सकता हूँ, मिल सकता हूँ, नहीं, और बरामत शुदा औरतों के साथ उसे दिल्ली भेज दिया गया है, पुराने करे के कैम्प में, कर सकता है önce रो मेरी पुरी सब अ, िमネसा क्वें . कर स expiration , आदे अ, कर सकता है !! चwynजैं ? ठर्टो ? आदे इंची ! बचलम से आदा ! आदे आदे ? जैनब तो ठीक तो है ना सर्दार जी मेरा हाल तो वही है जो मचली का पानी बिना होता है जब तक हमारे घरवालों का पता नहीं लग जाता हमें इसी कैम्प में रखेंगे और मैंने नहीं जाना सर्दार जी मैं अपनी बेटी बिना और तुम्हारे बिना मर जाओगी कोई तद्बीर करो बुझे मचलो सर्दार जी ना जैनब रो मत होसला रख अब तो हमारा अपने अपनी सरकार मैं वजीर के दर्वादे पर जाके फर्याद करूंगा वो हमारा दुख जरूर सुनेगे मुझे यकीन है जैनब हर आपकी कृपा से मैं कल खुश्खबरी लेकिया हूंगा अब पार आप जैनब मेरी बच्ची की लावा पिछलो टादो किसी को मिलें होकम नहीं है मेरी बातों सुनोगा करो समझ सकेना समझ सकेना समझ सकेना लोग सिराने इश्क करपा इश्क ही जाने इश्क करपा इश्क ही जाने इश्क करपा इश्क ही जाने इस दुनिया का खेड़ दा चाया इश्क की खातिर आप खुदा ने इश्क करपा इश्क ही जाने इश्क करपा इश्क ही जाने इस सा पुराना इश्क का दुश्मन जबाना इश्क का जिसको लगा मजनू बना उल्टा निशाना इश्क का नीदें चुरारे इश्क इश्क रातें जगारे इश्क इश्क जीको जलारे इश्क इश्क आगल बनारे इश्क इश्क जितने भी लाया दुश्क वा कभी न कर चुप ही रहे दीवाने इश्क का रुखबा इश्क ही जाने किस दुनिया का खेर रचाया इश्क की हाते रहा को खुदाने इश्क का रुखबा इश्क ही जाने इश्क तर्थबाद, इश्क ही जाने समझ सके न, समझ सके न, समझ सके न, लोग से जाने इश्क तर्थबाद, इश्क ही जाने इश्क तर्थबाद, इश्क ही जाने इस दुनिया का खेर रचाया इश्क की खातिर आप खुदाने इश्क का रुखबार इश्क हे जाने इश्क का रुखबार इश्क हे जाने इश्क का रुखबार इश्क हे जाने गुटी तुम्हे देखती है बहुत रोती है लगता सो गई के सरदार जी महीना खत्म होने को आया YouTube अपर तुमारी कोशिश काम्याब नहीं हुए मेरी तो आस तूटती नजर आ रही सैनफ मैं तो हाकिम्यों के दर पर भी गया रब के धर दक भी वैंध कि इसी ने मेरि फ्रियाद नहीं सुनी ना रब माना ना रब के बंदे मेरी बात को और से सुनों इन्होंने पता लगा लिया है तेने माबाप लाहर के पास बर्की गाउं में बसे हैं कर लिये मुझे वहां छोड़ाएंगे तुम बादा करो तुम मुझे लेने वहां जरूरा होगे मैं तो तेरे बिने एक पल भी नहीं जी सकता जैनब गाउं भी तेरे बिने शुमिशान लगेगा मैं जरूरा हूंगा कुड़ी का ख्यार रखना पर तुम्हारा ख्याल कौन रखेगा तुम तो आप बच्चे हो जा गुट्टी तुझे रख के हवाले किया सीता बहन तो अब चली अपने माता पिता के पास हिंदुस्तान में वहां जाकर भूलना जाना तेरा एक भाई पाकिस्तान में भी है कभी कभार दो लाई ने अपनी खारियत की लिखते रहे भाई मोहमत तुने अपनी चान पे केल की मेरी रक्षा की सारे गाउं से दुश्मनी बोल ली पर मुझ पर आज नहीं आने थी तु कि यहार को कि जुश्मना झाल बोल एका पर मुझ खनिए। कौन दर्वाजा खोलो तुम्हारी बेटी आई है क्या कहा है बेटी मेरी बेटी पर वो तो मर चुकी है वो जिन्दा है और मेरे साथ खड़ी है फसादों में वो हमारी नजरों के सामने कि अब मारी गई थी अबू मैं जैनब हूं तो मेरी आवास तो पैचानते हो बक्वास कौन है तू और इस तमाशे का क्या मतलब है तुम्हें क्या ओगा अब्बा तुम्हें तो मेरी आवास तुने बिना नीन नहीं आती थी जह जद दफाव हो जाए यहां से ने जैनिव भी जैनब, आज मेरे आंसों का तेर पे कोई असर नहीं, नहीं, बस एक नजर देख लेने दे, अम्मी, मैं चली जाओंगी वापस जहां से आई हूं, सची, मैं यहां रहने नहीं आई, अम्मी, कुंडा खोल दे, अम्मी, मेरे बच्ची, मेरे बच्ची तो काई दिलीगी पी, अम्मी, एक बार फिर सोच ले, बूट्या, जमीन मकान नहीं बेचते है, धरती मा होती है, मेरी मा मर चुकी, खाएगा क्या, और जाएगा कहा, इस गाउंस से मेरा दानापानी खत्म हो चुक है नमरदार जी, मैं अपनी जैनब के पास जाओंगा, अच्छा बूट्या, जैसी तेरी मर्जी है, यह ले, जो, जी, जो, जो. मैं रोवा तर ले पावा मुह मागी मौत ना मिले जिन्दा लाश को कहा दफरावा दिल चोरी चोरी रोए तेरी आई मैं मर जाऊं तेरा बाल भी बका ना मोए मेरोवा तर ले पावा दिल चोरी चोरी रोए जाते दिल चोरी रोए जाते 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 हो जाते रोए तैन्नू पतालगे वुम्ति की जुदाई तेरा विरब्बा यार विछडे फिरे लब्दा तु अपनी खुदाई तेरा विरब्बा यार विछडे दिल डरता डरता मेरा मिटती मैं मिट गए मिटती मैं मिट गए कब मिट गावे छोड़ा तेरा दिल चोरी चोरी रोए मैं रूवा तर ने पावा हो करते खतं पिछोड़े सपते हो करते खतं पिछोड़े सपते वतन वाशिक देड़ तु होया इश्क मेरे दियां कंच का वेरपा आज खुपियां फूखण आया मेरे दिल को कुछ कुछ होये दुख तेरा मुझे लग जाए दुख तेरा मुझे लग जाए तेरी आख कभी ना रो ए मेरूवा तर ने फावा मेरूवा तर ने पावा दिल छोरी छोरी रो ए हुआ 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 है अले बरक वो कौन सा रास्त जाएगा नाद की सीध पर चलता जा अगले चुराहे पर दाय मुड़ जाना कि अले अले ए आ तो कि यह एक ग्लास दूद का देना भाई हाँ जी अच्छा कि यह लो जी कितने पैसे आप से कैसे जनाब आप तो हमारे मेमान हैं मैमान क्या बारात में नहीं आए बारात किसका भ्याव रहा है जैनब का कुछिन हुए हिंदुस्तान से आई है जलकुडी है अनर्थ हो रहे है कि दाजी साब निकाह पढ़ा है हां जी चलिए जी जनाब कादी साब कादी साब यह भ्या नहीं हो सकता आपको रापर सुर्ट के लिए नहीं है उसका ब्याव मेरे साथ हो चुका है जैनब इस बच्ची की माह इस का फिरकी इतनी जुरत कि हमारे घर में ही आकर कुफरत हो है आज मैंसे ऐसा सबख सिखाऊंगा कि इसकी साथ साथ पच्ची भी या नते जी चलियार से ओई पाओ इसे चलियार से पादी साब यह निकाह मत करना यह निकाह मत करना कादी साब बेटी जैनब तेरे वालिद ने मुझे तरह वकील करार किया है कि मैं तेरा निकाह तेरे चाचा अली बख्ष के लड़के नुमान बख्ष साकिम बर्की के साथ बिल एवस 156 रुपए च्या ने और छे पाई सिक्काय राजूल वक्त करार किया है कि तुम्हे यहनिकाह कबूल है तुम्हे यहनिकाह कबूल है तु में यहनिकाह कबूल है अ हाँ कबूल है कमलत है कि कुर्दी इस सहते चाहऊं ही audible कि अचे शाल मेरी जैनब को जबरदस्ती मुझ से चीड कर ले जारे मुझ से तो चला भी ने जाता ह। कि में तुझी तरी माँ पास कैसी ले के जा तुमारी चीखेत सुनकर तुमारी मान लट थी तो जोर जोर से रो गुझ्टी जोर जोर से । इह क्या है अव झाल वी फिर जनुग को लाद सब मजनु होकी अलाजियो अचो गण्यातह अगराना अज़ा जी न क na क Eden ऑसले हैं कि तुटा से तुम पर ही इल्जाम है है कि तुम बिना इजाज़त पाकिस्तान में धाखिल हुए कि in कि छुमां इन अरो पाकिस्तान के छगड़े में मेरा खर बांटा घ्या defending हमिया इसकी कि हिंदोस्तान की और इसकी पाकिस्तान के हिस्षी आई जिन आप फिर विवर्टम में नामुराद इद्र कारा ना उद्र मेरे घर के टुगडे टुगडे होग्त हमारे पर रहीं करो जल एक खुलके कर किया वियतिया? पजिना आव मेरी बीवी यानी इस बच्ची की मा जबर्दस्थी雪ां से ब्रामत की गया और उसका दूसरा ब्या भी रिचा दिया गया बस उसी की तलाश में आया हूँ जिनाब तू सावित कर सकता है कि वो तेरी मनकुहा है मेरा सबूत जैनब आप है जैज साब ब्या उसकी मर्जी से हुआ था कोई जोर जबरदस्ती नहीं हुई जो तू कह रहा है पही बात जैनब आदालत के सामने कहेगी जी जनाब क्यों नहीं कहेगी हिंदोस्तान और पाकिस्तान के नए मोहायदे की रू से ऐसी औरते बरामत नहीं की जा सकती जो अपनी खुशी से अगर जैनब आदालत के सामने तेरे हक में ब्यान देती है तो वो तुझे वापस मिल जाएगी जी अगली पीशी में जैनब को अदालत के सामने पेश किया जाए और तब तक उटा सिंग को हिरासत में रखा जाए आज तक हमारे खांदान में किसी मर्द ने भी गोट कचारी का मुह नहीं देखा अब तू अदालत में पेश होगी शंकर बेहया बेटी पर क्यों विगड़ते हो इसमें इसका क्या पसूर है पसूर वा तो तो है बजार्थ ना इसे जन देती ना ये दिन देखना पड़ता हुआ था हाँ हुआ दूटास मेर्शी से हाँ क्या शर्म कर प्याया शर्म कर और तो उसके पास वापर जाना चाहती है है तो तूँ यहां आई क्यों थी हमारे मुँपर कालिक छ्मन चसुर्व होगी तो तो तेरा के चहरी में यही बयान होगा हां मैं यह भी कहूंगी कि आपने मुझे क्याद कर रख है तो मेरी बात भी कान खोल के सुन ले इससे पहले कि तू हमारी इज़त निलाम करे पांच लाशे उठेंगी पांच उस काफिर बूटा सिंग की कि तेरी माँ की तेरी मेरी और उस काफिर की बेटी की जो तुने काफिर बूटा सिंग को पहचानने की गलती भी की तो उसकी लाश तुझे अदालत में तड़ती हुई नजर आएगी यह सुनने थ्यान से समझ गई कि चलो जी कि मैं जानतवेदम के अधियर को जाएगी थी तोड़ा हादीनगा नहीं हदिदमादर低 नहीं रहादिया वाद्याद़ कि जैनब कि इस आदमी का कहना है हिंदुस्तान में तेरा इसके साथ ब्या हुआ था है कि यह सच है कि तेरे साथ इसका ब्या हुआ था तो इस आदमी को पहचानती है देख जैनब तेरे पर किसी किसम का दवाब तो नहीं हुआ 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 है था हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है कि दूब तुमेरे वजूद से भी इनकार कर रही है कि मुझे पहचानती भी नहीं इसका भी कोई कारण होगा पर इस गुड़ी को तो पहचानती है कि नहीं यह तो तुम्हारे श्रीर का एक खिस्सा है कोग चाहिया तेरी मैं तरह कुसूर वार हूं जैनब पर यह मासूम तो बेकुसूर है ना इसको ना ठुकरा जैनब बिन अब गुटा सिंग मुझे तेरे साथ पूरी हमदर दिया पर तुझे वापस हिंदुस्तान अपने घर जाना ही पड़ेगा कले कर घर कहां रहे गया आप कौन से घर जाओ जाब गुटी हम तेरे शहर को हम तेरे शहर को हम तेरे शहर को सलाम कर चले हैं आश्कों की आश्की के नाम कर चले हैं हम तेरे शहर को हम तेरे शहर को सलाम कर चले हैं हम तेरे शहर को पूली पिसरी जो है याद मेरी रोले ना पूली पिसरी जो है याद मेरी रोले ना रोने के बहाने दाग हिजर के धोले ना कम है क्या तुम को बदनाम कर चले हैं आशकों की आशकी के आशकों की आशकी के नाम कर चले हैं हम तेरे शहर को हम तेरे शहर को सलाम कर चले हैं हम तेरे शहर को सारे दुख सुख मेरे रखना सभाल के सारे दुख सुख मेरे रखना सभाल के रबने मिलाया कभी पूछेंगे बिठाल के मीठी मीठी पीड का पैगाम कर चले हैं आशकों की आशकी के नाम कर चले हैं हम तेरे शहर को हम तेरे शहर को सलाम कर चले हैं हम तेरे शहर को कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तोटएम। को ओुरत कर दो कर दूएम। कर दो आए बेखेन सrence। zəna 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 जुद ठाटी सर्दाटी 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 इस इंसान ने गाड़ी के नीचे आगे खुदकुशी कर लिए हाँ भैज सुना है को हिंदुस्तान जा रहा था खुदकुशी कर लिए और खुदा की कुदरत देखिए कि बच्ची बच्ची है वह खुदा वद करीम बड़ा रहीम है जिसको रखे और देखे ना इसको मारे से आया और कहां इसकी लाश पड़ी है और यह तो भूटा सी मैंने इसको अदालत में देखा था वहां इसकी बीवी ने इसको पैचाने से इंकार कर दिया और यह मासूम दन्नी बच्ची तो इसकी बेटी है तलाशी लो शायद कोई चिठी छोड़ गया हो यह चिठी है जैनब के नाम जैनब कौन जैनब इसकी बीवी विलेज एंड पोस्ट आफिस बरकी आप पूचा पढ़िये ताके सारे सुन सकें विलेज एंड पोस्ट आफ रहा ना धरम का मैं ना हिंदुस्तान में रह सकता हूं ना पाकिस्तान में मैं कहां जाओं मेरा संसार तू है और तू मुझे मिल नहीं सकती और मैं तेरे बिना रह नहीं सकता मैं इस दुनिया से जा रहा हूं और गुड़ी को भी अपने साथ लेकर जा रहा हूं क्योंकि मे तेरे मन में तया आ जाए और तू मेरे और पर एक फूल रखने के लिए आ जाए तेरा भूटा सिंग वाह वाह आशिक हो तो भूटा सिंग जैसा इसकी बेवफ़ा माशूक ने भरी अदालत में इसे जलील किया पर इसका जिगर देखो मरने के बाद भी इसके दिल से उसके मिलन की आज़ नहीं गई हम लाहर के शहरी कजम खाते हैं कि बूटा सिंग की आखरी खायश को हम पूरा करेंगे इसकी बूटा सिंग घूटा खायश को हम बर्के लेगे चले चलो शहीदे मुहबद पूटा साइंग जिन्दा आवाद जिन्दा आवाद से आवाद सर्दार जी सबबाद अधर कर दो लाईटि इस जोगर हो गई है सर्दार जी देना सब्सक्राइब जिनादे को यहां किसी काफिर को नहीं तफनाया जाएगा वे बूटा सिंग काफिर नहीं था कि वो तो रब का बंदा था उसका दी ने मांधर मथब सिल्फ महबब था और उसकी आखरी खायश को पुरा करना हमारा सब का इमान है फर्स है हम कूर की नजिया बहा देंगे परेश लाश को यहां लिए दफनाने देंगे यह वह कान खोलकर सुनडो हम भी अपने सर्पे कफन बांद के आये हैं और फसाद करने के जूर्म में मैं तुम सब को ग्रिफतार कर सकता हूं मेरी बात मानो लाश को यहां दफनाने से लाश की बेहरमती हो सकती है जिस गाओं के लोगों ने जिन्दा बूटा सिंग के जिसम पर लाठियां बरसाईं वो उसकी लाश के साथ क्या सलूग करेंगे वो उसकी लाश को चील कंव और कुटों के हवाले कर देंगे मेरी बात मान थी थी हमें लाश को लाहर में दफडाना चाहिए आप की कह रहे हैं भाई साथ्यों सब को ठीक कह रहे है हमें लाहरी चलना चाहिए पूटा सिंह के लिए लहरियों ने जी भर के चंदा दिया और एक ट्रस्टे बनाया किया जो इस कबर की देखरेख और सालाना उर्स का बंदोभस करता है उसी ट्रस्ने बूटा सिंग की बेटी की तालीम और उसकी देखरेख की पूरी जिम्मेदारी भी लिए अप्पा देख आज मैं अपने साथ तेरा दामात लेके आई हो हमें आशिर्वाते कि ये भी मुझे उसी तरह ब्यार करें जैसे तुने अम्मी को किया मेरा मालिक हमें सजदा करने की तौफिक बक्षि समझ सके ना, समझ सके ना, समझ सके ना, समझ सके ना इश्क करपा, इश्क ही जाने इश्क करपा, इश्क ही जाने कर दो वालिक ही तौफिक ना, समझ सके ना, इश्क ही तौफिक जाने दुनिया बोला जी इश्क ने, अपनी मना जी इश्क ने तिलवाल जल गय शौक से, जब आग लगा जी इश्क ने जोगी बना जे इश्क इश्क, सूली चढ़ है इश्क जीना सिखा जे इश्क इश्क जिसको भिया बिल जागी उसीको तो जल के कहें परवाने इश्क कर अपन जी इसक यी जाने इश्क करुक बग, इश्क ही जाने